दोस्तों वेलिकम फोर यूर चैनल एवी बॉक्स ओफिस हैपी दिपावली चलिए दोस्तों आज हम आपको बताएंगे साथ फिल्मों के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं तमिल फिल्म अननता के बारे में दोस्तो मैं आपको बता दू कि ये फिल्म एक action thriller फिल्म है जिसके man lead में आपको रजनी कांद और नेन तरा काम करतों नजर आ रहे हैं दोस्तो मैं आपको बता दू कि फिल्म ने अपने पहले दिन ही 30 करोड से ज़्यादा की opening लेकर के रजदिया एक नया इतहाज और दोस्तो आज के दिन जब सब बिज़ी रहते हैं उच टैम पे भी फिल्म ने 30 करोर से जादा का कलेक्शन करा यानि दोस्तो फिल्म सूपर डूपर हेट है और दोस्तो फिल्म में के अंदर रजिनी कान ने अपने स्टाइल और अपने एक्शन स से ओडियोस को अपना फेन बना लिया है दोस्तो फिल्म में का बजट 180 करोर रुपे है और फिल्म ने जब अपने पहले दिनी 30 करोर से जादा की ओपनिंग ली तो दोस्तो यह फिल्म में हो चुकी है सूपर डूपर हेट है वहीं पर दोस्तो अगर हम बात करें दूसरी फि करने दोस्तो अगर बात करी जाए फिल्म के कलेक्शन की तो जिस तरीके तर फिल्म का बस ख्रेज देखने कले मिल रहा है और दोस्तो फिल्म को ज़्यादा इस्क्रीन नहीं दी गई तो दोस्तो यह फिल्म अपने पहले दिन ही 4 करोड 50 लाक रुपे का कलेक्शन ही कर पाई जबकि दुस्तो मैं आपको बता दूं कि फिल्म के स्टोरी में काफे रदा दम है और ओडियस के तरब से फिल्म को 4.6 स्टार के बहतरिंग रेटिंग देखने के लिए मिली इसी के साथ दोस्तो अगर हम बात करें हमारी तिसरी फिल्म की तो दोस्तो हमारी तिसरी फिल्म है डे बुक दोस्तो इम्रा नासमी की होरर थीलर फिल्म है जिसके नदर उनके अपोजिट कामकरत में नजर आरी है निकिता अगर दोस्तो बात करें फिल्म के कलेक्शन की तो दो दिन और दोस्तो फिल्म ने अपने 8 दिनों में 56 करोड का कारोबार कर लिया है जहां पर दोस्तो फिल्म का बजट 38 करोड रुपे है और फिल्म ने 56 करोड का कारोबार कर लिया यानि कि दोस्तो फिल्म सुपर डुपर हिट हो चुकी है वहीं पर दोस्तो अगर हम बात के रहे ह हमारी दूसरी action thriller फिल्म की, तो दोस्तो हमारे चोते नंबर पे है फिल्म सनक, इस फिल्म के नापको विद्यू जमवाल और रुकमनी मेत्रा में लीड में काम करते हुए नजर आ रहे हैं, इस फिल्म को डारिक्ट करा है कनिश का वर्माने, तो दोस्तो विद्यू जमवाल ने अपने action से फिल्म में के न चान चान लगा दिया, फिल्म न अपने पहले हपते में 1.500 करोड रुपे कमा लिये थे और दूसरे हपते में 28 करोड, इसके चलते दूस्तो फिल्म को लगेवे को हो चुके हैं 21 दिन, और दूस्तो फिल्म में अपने 21 दिन 1 करोड रुपे कमारी है जिसके चलते इस फिल्म का 21 दिनों का टोटल कलेक्शन 190 करोड रुपonie हो चुका है यानि कि दुस्त फिल्म all time blockbuster साबित हो चुकी है वहींपर दुस्त अगर वह हमारी पाचवी फिल्म की तो दुस्त हमारी पाचवी फिल्म है जय भीम, दोस्त इस फिल्म में के आप को मेंड लीड में सूर्या और प्रकास राज काम करते हुए नजर आ रहे हैं फिल्म में को डारेक्ट करा है टीजे ने और दोस्तो आदीवासी ओडियस के तरफ से इस फिल्म को काफी बड़ा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है फिल्म में का बजट 55 करोड रुपए बता जा रहा है और फिल्म ने अपने पहले दिन 25 करोड रुपए की ओपनिंग ली थी तो दोस्तों हमारे चटे नंबर पे है फिल्म सूरी वनसी दोस्तों कल के दिन ये फिल्म हम सबके बीच में रिलीज होने जारी है और दोस्तों इस फिल्म में की ओक्योपेंसी और बस सात्वे असमान पे पहुच चुका है दोस्तो मैं आपको बता दूँ कि फिल्म में की PVR और आइनोप्स की एडवांस बुकिंग भी चलू हो चुकी है दोस्तो इस फिल्म में एडवांस बुकिंग से ही लगबग डेड़ गरोड रुपे का कलेक्शन कर लिया और दोस्तो रजदिया नया इतहास अगर दोस्तो बात करी जाए तो फिल्म हम सब के बीच में काफी बड़े लेवल पर रिलीज करी जा रही है आपने इस फिल्मे की टिकेट बुक करीड की नहीं हमें कमेंड करके जुरूर बताईएगा वहीं पर दोस्तो अगर हम बात करें हमारी छटे नंबर की फिल्म हम दो हमारे दो की तो दोस्तो मैं आपको बता दू कि ये फिल्म में एक कॉमेडेन फिल्म है जिसके नहीं आपको राजकुमार, राओ, कृति, सेलन और प्रेस्स, रावल जैसे बहतरिंग एक्टर काम करतुए ने ज़र आ रहे हैं इस फिल्मे को डारेक्ट करा है अभिशेक जेन ने दोस्तो फिल्म ने अपने तीन दिनों में 33 करोड पिचोतर लाग रुपे का कलेक्शन कर लिया था वही पर दोस्तो फिल्म ने अपने साथ दिनों में जानी के पहले अप्ते में 45 करोड रुपे कमा लिया थे अब दोस्तों अगर बात करें फिल्मे के आठवे दिन के कलेक्शन की तो दोस्तों ये फिल्मे अपने आठवे दिन लगबग 2 करोड रुपे का कारोबार कर रही है जिसके चलते दोस्तों इस फिल्मे का टोटल कलेक्शन हो चुका है 47 करोड रुपे अब हमको देखना ये है दोस्तों कि जहांपर फिल्में का बजट महस 35 करोड रुप्ए था तो दोस्तों ये फिल्म में क्या 100 करोड का अकला पार कर पाती है या फिन नहीं वेसों दोस्तों अगर आप इन सबी फिल्मों को देखके आ चुके हैं तो आपको कौन सी फिल्म में पसंद आई कमेंड करके चुरू बताइएगा और सभी फिल्मों के अपडेट जानने के लिए आपके और हमाचेल को सस्क्राइब करना ना बुलिएगा जैहिंद वन्यवात्रव